नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के वीडियो makar rashi wale जातकों के लिए बहुत खास और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और आज के दिन आपको कैसे कार्य करना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाले हैं। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज इस समय कुछ विपरीत परिस्थितियां सामने आएंगी, परंतु आपका आत्मविश्वास आपको उनके जूझने की क्षमता भी प्रदान करने वाले हैं। अपने द्वारा किए गए प्रयासों का उचित परिणाम भी मिलने वाले हैं। किसी नजदीकी संबंधी में से और स्वास्थ्य सुधार जैसे शुभ सूचना भी मिलने से मन प्रसन्न भी रहने वाले हैं। भावुकता में आकर किसी भी जिम्मेदारी अपने ऊपर ना लें। समय के अनु अभाव के कारण भी आप निभा नहीं पाएंगे और उसका नकारात्मक असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ने वाले हैं। लेन देन संबंधी कोई भी काम ना करें। व्यवसाय में आप अपनी मेहनत के उचित परिणाम भी हासिल होंगे। समय अनुकूल रहने वाले हैं। तरक्की के अवसर मिलेंगे। नौकरी में इस बात का ध्यान रखेंगे किसी भी अधीनस्थ कर्मचारियों की वजह से आपको कोई भी नुकसान हो सकते हैं। प्रेम प्रसंगों में नजदीकियां बढ़ेंगी। मुलाकात करने के अवसर भी मिल सकते हैं। घर के माहौल में उचित बना रहेंगे। पाचन संबंधी समस्या से बचने के लिए असंतुलित खान पान से परहेज रखें। कुछ समय से व्यायाम भी करने की जरूरत व्यतीत करें। और आज का आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं पीला। और आज का आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं नौ। अचानक से घाटी किसी भी नकारात्मक घटना के कारण आप अपना विश्वास खो सकते हैं। खुद को संभालने के लिए वक्त देने की आवश्यकता होगी। आज के दिन खुद के लिए प्रति किसी भी प्रकार के कठोर व्यवहार ना करें, ना ही खुद को अधिक अपेक्षाएं रखें। काम की जगह में हो रहे षड्यंत्र के कारण गलत बातों के इल्जाम आपके ऊपर भी आ सकते हैं। आपकी अपेक्षाएं के अनुसार पार्टनर के द्वारा साथ ना मिलने के कारण रिलेशनशिप में संबंधित सकारात्मक मन में उत्पन्न हो सकते हैं। एंग्जायटी में से तकलीफ भी और लो बीपी में भी आपको तकलीफ भी आपके ऊपर हो सकती है। और आज समय जाकर जमकर मेहनत करने का है, सफलता भी निश्चित हो सकते हैं। कुछ पुराने मतभेद दूर, दूर होंगे और आपसे संबंधों में मधुरता आएंगी। बच्चों की समस्या को सुनना भी, उनका समाधान करना भी उनके मनोबल को बढ़ाएंगे। दिन के ही शुरुआत में कुछ रुकावटें आने से टेंशन रहेंगी, परंतु धीरे धीरे अब सब सामान्य भी हो जाएंगे, इसलिए सकारात्मक बने रहें। कुछ समय से आध्यात्मिक गतिविधियों में व्यतीत करने से सुकून मिलने वाले हैं। कर्मचारियों के संबंध में कोई भी समस्या हल हो सकती है, परंतु कार्यस्थल से सभी कार्य को अपनी निगरानी में कराएं।
ऑफिस के कार्य में घर का करने से कुछ परेशानी भी आएंगी और बहुत ही सावधानी रखना भी जरूरी होगी। पति पत्नी संबंधों में मधुरता भी रहेंगी। प्रेम संबंधों में किसी भी व्यक्ति का हस्तक्षेप अलगाव की स्थिति भी बन सकती है। स्वास्थ्य ठीक रहेंगे। अपनी विचारधारा और मानसिक स्थिति पर भी स्वस्थ बना के रखने की बहुत ही अति आवश्यकता होने वाली है। और आज के दिन आपके भाग दिन में बहुत ही अतीत आवश्यकता होगी। भविष्य संबंधी बातों में आप काफी आगे ही सोच रहे रखे रहे हैं, लेकिन निजी भविष्य में समस्या अनदेखा करने की वजह से कुछ तकलीफों का सामना होंगे। सभी कामों में एक वक्त पर भी करने की कोशिश न करें। किन कामों पर ध्यान अधिक देना है यह सोच विचार करके ही काम की शुरुआत करनी होगी। इच्छा शक्ति अनुसार स्वयं को और कम होने के कारण आप काम ठीक से नहीं कर पाएंगे। गलत व्यक्तियों के साथ में प्रेम संबंधों में उलझने रहने के आपके लिए भी मानसिक रूप स्वरूप से भी तकलीफदायक हो सकते हैं। शारीरिक कमजोरी के कारण पैर में कुछ दर्द की समस्या आपके ऊपर भी हो सकते हैं। और आज के दिन बहुत ही नौकरी के लिए सस्ता कार्य में सफलता मिल सकते हैं। संतान के करियर से संबंधित खुशखबरी भी मिल सकती है। अनजान के व्यक्तियों के लिए अच्छा मौका मिल सकते हैं। गणेश भगवान को चंदन का तिलक करें और चावल लग माथे पर लगाएंगे तो इसके आपके सारे काम बनेंगे, सारे लाभ मिलेंगे और सारे लाभ बन मिलते चले जाएंगे। और आज ऑफिस में उठा पटक भी हो सकती है। नौकरी बदलना चाहते हैं तो अनुकूल समय रहने वाले। यात्रा से बचने की जरूरत होगी। गणेश भगवान को मोटी बूंदी के लड्डू का भोग लगाएं, इससे आपके गणेश जी प्रसन्न होते हैं। प्रसन्न होकर आपके सारे मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं, सारे लाभ मिलेंगे और सारे काम बनेंगे। निकट परिजनों में व्यवहार में कुछ परेशानी भी हो सकती है। किसी महिलाओं की मदद से काम भी बन सकते हैं। साझेदारी का भी काम संभालने की जरूरत होगी। और आज धार्मिक आयोजन में धनराशि को भेंट करें, इससे आपके निकट जो भी काम भी परेशानी आएंगे वो भी सब खत्म होने वाले हैं और सारे सब शुभकामनाएं आपके ऊपर होने वाले हैं। और आज नकली गहनों के कारोबारियों के संभल कर काम करना होगा। ब्लड प्रेशर के, ब्लड शुगर के भी मरीज लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। धन में वे वापस आना अटक सकते हैं। आप गुरु के लिए दीक्षा मंत्र का जाप करेंगे तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। सारे सुकून भरा दिनचर्या भी आपके ऊपर व्यतीत होने वाले हैं। और आज के दिन प्रीत अंकों के राजनेताओं के लिए अच्छा अवसर भी मिल सकते हैं। मैनेजमेंट से जुड़े लोगों के लिए लाभ मिल सकते हैं। मित्र मंडली में अच्छा सहयोग भी मिल सकते हैं। फेरी लेने वालों के लिए भेंट करें, इससे आपके मित्र मंडली में जो भी सहयोग देंगे वो लाभ में परिवर्तन हो जाएंगे। IT से जुड़े लोगों के लिए भी किसी अधिक अनुकूलता रह सकते हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करने वालों को महिलाओं के लिए लाभ हो सकते हैं। देवी को स्त्री मांग भरे और जाने वाले सिंदूर के डिबिया चढ़ाएं और इससे आपके सारे काम पूरे होंगे और सारे मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और सारे लाभ आज के दिन मिलने वाले हैं। और धनों की भी वर्षा भी हो सकती है। और आज करियर काउंसिलों में अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। पर्यटन से जुड़े लोगों के लिए लाभ हो सकते हैं। नियुक्त अध्यक्ष में आना बाकी भी आ सकते हैं। पिता का विशिष्ट भेंट करने की जरूरत होगी। कपड़ों के खुदरा कारोबार करने वालों के लिए लाभ हो सकते हैं। शेयर बाजार में अनुकूलता भी रह सकती है। यात्रा भी फायदा भी दे सकते हैं। हनुमान जी को चमेली के तेल का दीपक करके सुंदर कांड का पाठ करें, इससे आपके हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। प्रसन्न होकर आपके सारे मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे, सारे लाभ मिलेंगे और सारे काम आज के दिन बनते हुए चले जाएंगे। मन में खिन्नता कम होने सकती है। मानसिक उच्छाटन से संभव के लिए क्रोध में खुद पर हावी न होने दें। शनिदेव को काला कपड़ा भेंट करें, इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं। प्रसन्न होकर आपके सारे जितना भी कष्ट होते हैं वो दूर होते चले जाते हैं। इससे पहले भी नकारात्मक विचार मानसिक बीमारी का भी रूप ले ले, आप उन्हें खत्म कर दे। ऐसा आप किसी भी दान पुण्य के काम में सहभागी के जरिए से कर सकते हैं, जिसके आपको मानसिक संतोष मिलने वाले हैं। आपको कमीशन लाभांश में से रॉयल्टी में के जरिए में फायदा होंगे। बच्चों के साथ में ज्यादा तक सकती है, उन्हें नाराजगी भी कर सकते हैं। खुद को नियंत्रण रखने के लिए और याद रखने की जरूरत है कि ऐसा करने से आप अपने और उनके बीच में दीवार खड़ी कर लेंगे। अगर आप अपने प्रेमी के साथ में कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं तो कपड़े सोच समझ कर पहने। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका प्रेमी आपके आपसे नाराज भी हो सकते हैं। उन चीज़ों का दोहराना जिनका आप आपके लिए जीवन में कोई भी महत्व नहीं है, आपके लिए ठीक नहीं है। ऐसा करके आप अपना वक्त की बर्बाद करेंगे और कुछ नहीं। आपके अपने और जीवन साथी के बीच में कोई बाहरी व्यक्तियों को पूरी दूरी पैदा करने के लिए कोशिश कर सकते हैं, लेकिन आप दोनों चीज़ों को संभाल लेंगे। किसी ऐसे शख्स के फोन भी आ सकते हैं जिसे आपका अपने बहुत ही लंबे समय से बात करना चाहते हैं। बहुत ही बहुत से पुरानी यादें भी ताज़ा हो जाएंगी और आप स्वयं से पीछे लौट जाएंगे। और आज के दिन दूध और हल्दी डालकर पीने से, नहाने वाले पानी से हल्दी डालकर स्नान करने से पारिवारिक जीवन में अच्छा भी आपके ऊपर रह सकते हैं। और आज के दिन गणेश जी के आशीर्वाद आज निर्धारित कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। ऑफिस का व्यवसायिक में स्थान में स्टॉप आपका स्टॉप बढ़ने वाले, गिरी जीवन में से आनंद के वातावरण भी रहने वाले हैं। स्वास्थ्य अच्छा रहेंगे और मानसिक स्वास्थ्य आपके ऊपर भी बने रहेंगे। और आज के दिन आपके लिए भी बहुत बड़ा लाभ मिलने वाले और सारे काम आज पूर्ण होने वाले, सारे काम बनेंगे।